शुरू करने से पहले अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरन सब्सक्राइब करें साथ ही हमारी चैनल की सारी नोटिफिकेशन जानने के लिए नोटिफिकेशन के इस आईकन को दबाना ना भूलें नमशकार आपका स्वागत है करमयरुदा के यूड europé adolescent नई वीडिओ लेकरा आता हूँ और आज हम आपको बताएंगे वह पहले संकेत जिन से आप किड़नी failure की बिमारी के बारे में जान सकते हैं Kidney fail होने के 4 stages होते हैं Kidney blood से waste materials को चानने का काम करती है फिर इसके बाद दूसरी stage में urethra जो कि एक पतली tube होती है जो हर kidney से urinary bladder तक urine को ले जाती है तीसरी stage में bladder जिसमें हमारा urine store होता है आखरी stage होती है urethra जिसके जरी urine हमारी body से बाहर निकलता है Kidney की functioning से हमें पता चलता है कि Kidney कितनी खराब हो चुकी है इसलिए kidney patients को इन संकेतों का खास ध्यान रखना चाहें तो आज हम आपको कुछ ऐसे science के बारे में बताएंगे जिनने जानकर आप यह जान पाएंगे कि आपकी kidney fail होने वाली है क्योंकि यह ऐसे normal science होते हैं जिनको हम अक्सर नजर अंदाज कर देते हैं लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहें इसलिए आज हम आपको कुछ ऐसे science के बारे में ही बताएंगे पहला sign है भूख में कमी और उल्टी आना जिसकी वज़े से kidney की बिगरती दशा के साथ शरीर में जहरीरे मिनरल्स के लेवल में तेजी होती जाती है इसी वज़े से भूख में कमी उल्टी जी मचलना और कई बार patients को ज़्यादा हिचके आती हैं यह science kidney के patients को अक्सर दिखने को मिलते हैं इसलिए अगर आप यह science देख रहे हैं तो आप अपना treatment शुरू करवाने क्योंकि यह condition तब आती है जब patient की kidney blood को ठीक से filter नहीं कर पाती दूसरा sign है चहरे, पेट और पैरों में सूजन kidney की बीमारी के और संकेप करते हैं kidney की बीमारी के वज़े से जो swelling होती है आम तोर पे वह बहुत जल्दी नज़र आ जाती है पलकों के नीचे की सूजन जिसे periorbital edema कहते हैं यह सुबह के समय साफ साफ दिखाई देती है kidney की खराबी का सूजन एक लक्षन है लेकिन यह ध्यान में रखना शाहिए कि जरूरी नहीं है कि हमेशाब सूजन kidney की खराबी का ही संकेत हो कुछ बीमारी ओमें kidney ठीक होने के बावजूद body में सूजन होती है उतना ही important factor यह भी है कि kidney की खराबी के बावजूद कुछ बीमारी ओमें सूजन नहीं होती तीसरा साइन है यूरीन में बलड आना क्योंकि किड्नी बलड में waste materials को छानती है लेकिन जब filter सही से काम नहीं कर पाते तो यूरीन में बलड आना शुरू हो जाता है जो कि एक important sign है कि आपकी किड्नी खराब होने वाली है यूरीन में बलड आना और यूरीन को पास करने में दिक्कत आना भी किड्नी खराब होने का sign है अगर यह sign आप महसूस कर रहे हैं तो आप तुरंत ही अपना इलाज शुरू करवा दें इसके लिए आप किड्नी के डॉक्टर से मिल सकते हैं आप कुछ टेस्ट भी करवा सकते हैं जैसे कि यूरीन टेस्ट और बलड टेस्ट वैसे पेशाब में बलड आना यूरीन में होने वाले इंपेक्शन की वज़े से भी हो सकता है चौथा sign है नीद ना आना क्योंकि जब किड्नी सही से फिल्टर नहीं कर पाती तो टॉक्सिंस यूरीन के जरिये बॉडी को छोडने की बजाए बलड में ही रह जाते हैं इससे आपको नीद आना मुश्किल भी हो सकता है वैसे नीद ना आने के कई कारण और भी हो सकते हैं जैसे कि मानसिक तनाव लेकिन यह साइन किड्नी की खराबी को भी दिखाता है हम इसके लिए कुछ पेशेंट्स को आईरोधिक इलाज की सला देंगे क्योंकि किड्नी का सही इलाज सिर्फ आईरोध में ही चिपा है आखरी साइन है मसल्स में एठनाना क्योंकि यह kidney पर दबाव और सही से काम ना कर पाने के कारण हो सकते है वैसे muscles में एठन आना कम calcium का भी परिणाम हो सकता है इसी तरह और sign भी है जिसके आप यह जान सकते हैं कि आपको kidney की समस्य है जैसे कि जल्दी ठकान लगना, शरीर में पीला पन, पीट के निचले हिस्से में दर्द, शरीर में दर्द, खुजली आदि तो आज हमने आपको बताए वो पहले संकेश जिनसे आप kidney failure की बीमारी के बाल में पता कर सकते हैं अगर आप या आपकि के परिवार का कोई सदस्या है, kidney से संबन दित, किसी भी रोग से पीडित है तो आप अरुद्द के इन्द में संपर कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें यह जानकारी उपयोगी लगी तो इसे अपने दोस्तों और रिष्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जल्दी सब्सक्राइब करें अगर आप भी किड्नी डालेसिस पर हैं और बचना चाहते हैं इस पेनफुल प्रोसीजर से तो आप भी डॉक्टर पुनी धवन से संपर कर सकते हैं हमारा पता है जी ट्वेंटी न्दी एम वन प्लॉट नंबर बी टू थ्री फो अपुजिट एन आएमस नेताजी सुभाश प्लेस पितंपुरा न्यू डेली वन वन जीरो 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 फ्री फोर हमारे फोन नंबर से हैं हमारी एमेल आइडी है डॉक्टर एट कर्मायुर्वेदा डॉट कॉम अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.कर्मायुर्वेदा डॉट कॉम पर लॉग आन भी कर सकते हैं